स्वास्ट्रिकाल जी मैं जस्मीज सिंग ते तुसी बेख रहे हो पीटीसी न्यूज लाइव अते वड़ी खबर समने आई है दसमी अते बार्वी दे विद्यार्थियां दे बोड दे एक्जाम्स हुन आफलाइन मोड विच ही होंगे हां जी तान उदासना चावांगे के बी लेकिन सीबी आइसी ने बीते दिनी एलान कीता सी के उनना दे टर्म दो एक्जाम्स हुन आफलाइन मोड विच होंगे जीतिकार के कई विद्यार्थी तंग अते परिशान सान असी तान उदासना चावांगे जेडी जानकारी सानु मिलिया उस मताबग 15 वाद राजियां द विद्यार्थियां ने सुप्रीम कोर्ट विच एपेटीशन दायर कीती सी जिस विच उनना ने बोल लिया है काफी लंबे समय तों ओनलाइन मोड विच पढ़ाई कार दे पाए सन अते इसलही साथे जड़े बोर्ड एक्जाम्स ने जड़े आउन वाले ने उनना नू भी ओनलाइन मोड विच ही लिता जावे लेकिन सी बीएस सी अते उस देनाल होर राजियां ते बोर्ड ने डिसाइड कीता है फैसला लिता है के आउन वाले बोर्ड एक्जाम्स उनना नूहुन आफलाइन मोड विच लिता जाओगा जीदे कारके कई विद्यार्थियां नू च सीगा कि जेडा भी साड़ा मुलांकन है अंद्रूनी मुलांकन है उस हिसावनाल साड़े एक पेपर होन अते ऑनलाइन मोड विच ही सानू पास कीता जावे लेकिन सुप्रीम कोट दी बेंच जिसनू हेड कारे सन एम खानविलकर ओना दी अगवाई वाली बेंच ने इस पे दाइरया नूँ ओना दी जेडी ड्यूटी है ओ करंदिती जावे अते हुन जेडे आन वाले टर्म दो दे सीबी असी थे होर बोर्ड दे एक्जाम हन ओन ओन ऑफ लाइन मोड विच होंगे जीदा अर्थ है के बच्चेया नूँ अपने स्कूल ना विच जाके शरीरिक तौ और थे इना बोर्ड एक्जाम्स नूँ देना पवेगा जिते कई विद्यार थी बीते लम्मे समय तो कोविड महमारी दे आन तो बात बीते लम्मे समय तो करें बैके ऑनलाइन मोड विच पढ़ाई दी प्रेपरेशन कार रहे सी आउन वाले इना एक्जाम्स दी प्रेपरे ऐसी होना दे हुकम तो बाद हुन ए जड़े एक्जाम्स हन ओ आनलाइन मोड विच तो हटा के ऑफलाइन मोड विच इना नू पा दिता गया है जीदे कारके हुन शरीर का तौर ते स्कूल विच पॉंच के बच्चेया नू एक्जाम्स देने पैनगे किते हैं माप्या लई ए वड़ी दाहता है क्योंकि किते हैं उननू एफर्क पैर्या सी एफिकर पैरी सी के उनना दे बच्चेया दा पविख की बनेगा कोविड महामारी तो बाद उनना दे बच्चे लम्मे समय तो करे बैके इपड़ाई कारते पाए सान लेकिन जिड़ा एक स्कूल विच बैके टीचर दी हाजरी विच बैके जड़ी प्रेपरेशन हों दी है ओ ऑनलाइन मोड विच नहीं हों दी जिसनू लाएके ओ चिंतित सान बच्चे विच चांदे सान मापे विच चांदे सान के स्कूल लाएनू छेती तो छेती खोल देता जावे जीदे कार के उनना दी पड़ाई इफेक्ट ना होवे लेकिन सुप्रीम कोड देस डिसिजन तो बाद के ऑनलाइन प्रेपरेशन तो बाद हुन एक दाम तो उनना आफ्लाइन मोड विच आके एक्जाम्स देने पैंड़े इसनाल कितना किते कुछ क माप्यानू अथे बच्च्यानू चटका जरूर लगया होने लेकिन ताजा खबर एही है कि हुन आउन वाली 26 अप्रेल तो टर्म टू सीबीसी दे टर्म टू एक्जाम्स अथे होर कि माफ्दंड रहेंगे की रिस्ट्रिक्शन्स लेंगे हैं एदे वारे भी हजे चर्चा आउनी बाकी है क्योंकि स्कूला ने सीबीसी ने जाहिर किता सिगा कि जेडे बच्चियानू दूसरी डोज नहीं लगी है कोविड वैक्सिंग दी दूसरी डोज नहीं लगी है ओ श स्कूल वेच हाजरी नहीं पार साकते सी शरीरिक तौरते हुन वेखना ये होवेगा कि सीबीसी ने चब्बी आउन वाली चब्बी अप्रैल नूँ ए हुकम ता जारी कार देते हैं के बच्चा नूँ शरीरिक तौरते एक्जाम आके स्कूल वेच देने पैन गे लेकिन जे पेश और दुनिया दी होवर बढ़ियां खबराली तुसी जुड़े रहो PTC News नाल तनवाद